रोज़ाना ज्ञानवर्धक चीज़ों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज हम आपको ज्योतिष शास्त्र की उन भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने जा रही हैं जो पवन पुत्र भगवान हनुमान जी के दिल में बस चुकी हैं। जी हाँ, इन राशि वालों के ऊपर अब भगवान हनुमान जी की विशेष कृपा दृष्टि पड़ने वाली है, जिससे कि अब इनके सभी कष्ट, सभी दुख और सभी चिंताएं भगवान हनुमान जी स्वयं दूर करने वाली हैं। इन राशि वालों का आने वाला समय अब बेहद ही ज़्यादा शुभ और फलकारी रहने वाला है। भगवान हनुमान जी के आशीर्वाद से अब आपके घर में खुशियों की बारिश होगी। कम मेहनत में ही आपको अधिक फलों की प्राप्ति होगी। आपका प्यार आपको ऊंचाइयों तक पहुंचा देगा। आप लोग जिस काम को करने की कोशिश कई सालों से कर रहे थे, वह अब पलक झपकते ही पूरा होने वाला है। इस दौरान पति पत्नी के प्रेम में और अधिक बढ़ोतरी होगी। आपके व्यापार का विदेशों में चारों तरफ इजाफा होगा। आपके अच्छे व्यवहार के कारण आपके नए दोस्त बनेंगे। खेलकूद की गतिविधियां आपके स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में आपकी सहायता करेंगी। ऑफिस के काम में आपको बॉस से वाहवाही अवश्य मिलेगी। मीठा और तहजीब से बोलकर आप अपने काम पूरे करवा सकते हैं। इस दौरान कानून संबंधी कार्यों में भी आपको राहत अवश्य मिलने वाली है। भाई बहनों के बीच इस दौरान अच्छे संबंध बनेंगे। आपको किसी विशेष कार्यक्रम में शामिल होने का अवसर भी प्राप्त हो सकता है। दोस्तों, अब चलिए आपको हम बता देती हैं कि आखिर यह भाग्यशाली राशियां कौन सी हैं। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें, कमेंट में जय श्री राम अवश्य लिख दें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आपको हम बता दें कि सबसे पहली जो राशि है वह है तुला राशि। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि अब तुला राशि वालों की भगवान हनुमान जी की कृपा से मुंह मांगी इच्छाएं पूरी होंगी। जी हाँ, इस राशि वालों पर भगवान हनुमान जी पूरी तरह से मेहरबान होने वाले हैं, जिससे अब इनकी लॉटरी लगने से कोई नहीं रोक पाएगा। इनके अच्छे दिनों की शुरुआत अब होने वाली है।
दोस्तों, हनुमान जी अब इस राशि वालों के लिए राजयोग बना रहे हैं, जिससे इनके पास इतना पैसा आएगा कि इन्हें पैसे रखने के लिए भी नौकर रखने पड़ेंगे। इन राशि वाले लोगों के घर में अचानक खुशियाँ ही खुशियाँ आएंगी। हनुमान जी एक बार जिस पर अभी अपनी कृपा बरसाने लगते हैं, उसके जीवन में कभी भी दुख दर्द नहीं आता है। दोस्तों, ये बात तो आप जानते ही होंगे। और दोस्तों, आपको हम बताना चाहेंगे कि अब आपको शिक्षा के क्षेत्र में अपार सफलता मिलने के योग नज़र आ रही हैं। जो लोग प्रेम में हैं वे अपने रोमांटिक लाइफ का भरपूर आनंद ले सकते हैं। दोस्तों, बता दें कि अगली जो राशि है वह है सिंह राशि। जी हाँ दोस्तों, बताना चाहेंगे कि कई दिनों से अगर आपके विवाह में बाधाएं आ रही हैं तो अब वह भगवान हनुमान जी की कृपा से दूर होंगी। अगर इस समय आप कोई यात्रा करने की सोच रहे हैं तो ज़रूर कीजिए, आपके लिए यह यात्रा लाभदायक रहेगी। कोई भी काम करने से पहले हनुमान जी के नाम का स्मरण आप अवश्य करें। हनुमान चालीसा का पाठ भी आप नित्य ज़रूर करें, आपको अपनी मेहनत का अच्छा फल इससे मिल जाएगा। हनुमान जी की कृपा से अब आपको धनवान बनने से कोई नहीं रोक सकता। मंगलवार के दिन बंदरों या फिर गाय या कुत्तों को आप कुछ खाने के लिए अवश्य दे दें। इससे पवन पुत्र हनुमान प्रसन्न होते हैं और वे आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी ज़रूर करेंगे। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि अगली जो राशि है वह है मेष राशि। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों बता दें कि सकारात्मक सोच आपकी शक्ति है और आपको इसका लाभ अब उठाना चाहिए। आपका कोई करीबी भी आपको इसके लिए प्रोत्साहित इस दौरान करेगा। इस दौरान आप आध्यात्मिक विकास के साथ साथ जीवन की भौतिक खुशियों का भी आनंद ले पाएंगे। नई सोच से आपको समृद्धि हासिल होगी। किसी भी तरह के द्वंद्व या विरोध से आप बचें, क्योंकि आपकी सेहत पर इसका बुरा असर होगा। पैसे कमाने के नए नए मौके आपको मुनाफा देंगे। वैवाहिक बंधन में बंधने के लिए यह अच्छा समय है। अपने दोस्त से बहुत लंबे समय बाद मिलने का आपको ख्याल आपके दिल की धड़कन को बढ़ा सकता है। काम को आप समय पर निपटा कर जल्दी घर जाना, ये आप अपनी एक आदत बना लीजिए, क्योंकि ये आपके लिए और आपके परिवार के लिए अच्छा रहेगा। इससे आपके परिवार वालों को भी खुशी मिलेगी और आप भी तरोताज़ा महसूस अवश्य करेंगे। बजरंगबली की कृपा से इस दौरान आपको अपने कारोबार में बड़ा फ़ायदा मिलने की संभावना बन रही है। दोस्तों, बता दें कि अगली जो राशि है वह है कन्या राशि। जी हाँ दोस्तों।
आपको हम बता दें कि बजरंगबली की कृपा से अब आपके जीवन के सभी दुख दर्द दूर हो सकती हैं तथा आपके जीवन में आपको राज सुख अब मिल सकता है। आपको अपने जीवन में नई खुशखबरी मिलने के योग नज़र आ रही हैं। आपके प्रेम संबंधों में इस दौरान मजबूती आएगी। जीवन की सभी परेशानियां आपकी दूर हो सकती हैं। आपके जीवन में अब अच्छे दिनों की शुरुआत जल्द ही होगी। दोस्तों बता दें, अगली जो राशि है वह है वृषभ राशि। आपको बता दें कि इस दौरान ऑफिस में उच्च पद अधिकारियों की तरफ से प्रोत्साहन मिलने पर आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। व्यापारियों को व्यापार में तथा आय में वृद्धि होने के योग बन रहे हैं। गृहस्थ जीवन आपका आनंदपूर्ण और सुखमय रहेगा। कार्यस्थल पर प्रमोशन या प्रशंसा मिलने के आसार हैं। कारोबार में फायदा होने के योग भी बन रहे हैं। शेयर मार्केट में निवेश के लिए यह बेहतरीन समय है, लेकिन निवेश से पहले पूरी तरह जांच पड़ताल आप अवश्य ही कर लें। दोस्तों बताना चाहेंगे कि अगली जो राशि है वह है मकर राशि। जी हाँ दोस्तों, इन राशि वाले लोगों का अब आने वाला समय बेहतर होने वाला है। भगवान हनुमान जी के आशीर्वाद से आपके घर में खुशियों की बारिश अवश्य होगी। आप किसी नए कार्य की शुरुआत कर सकते हैं जो आपके लिए फ़ायदेमंद रहने वाला है। आपको शिक्षा के क्षेत्र में अब अच्छे परिणाम मिलने के योग बन रहे हैं। मित्रों के साथ आप कहीं घूमने फिरने की योजना बना सकते हैं। संतान की प्रगति के लिए आप आवश्यक कदम उठाएंगे। आपका जीवन अब तेज़ी से आगे बढ़ने वाला है। दोस्तों अगली जो राशि है वह है वृश्चिक राशि। बता दें कि आपके परिवार में नई खुशियां अब कदम रखने वाली हैं। किसी भी शुभ कार्यों को करने से पहले भगवान हनुमान जी का ध्यान आप अवश्य करें। आपके घर परिवार की ज़रूरतों को आप समय पर अब पूरा कर सकती हैं। यात्रा से जुड़ी हुई कोई शुभ सूचना आपको इस दौरान मिलने की संभावना बन रही है। इस दौरान आप अपने विरोधियों से हालांकि सावधान रहें और मंगलवार और शनिवार के दिन सुंदरकांड का पाठ जरूर करें। दोस्तों अंतिम राशि जो है वह है कुंभ राशि। जी हाँ, आपको बता दें कि आपका जो आने वाला समय रहेगा वह आपकी सोच से कहीं ज़्यादा बेहतर रहने वाला है। पारिवारिक परिस्थितियों को समझने का प्रयत्न आप इस दौरान कर सकती हैं। उत्तम समय आपके लिए अब शुरू हो चुका है। इस दौरान जितना हो सके आप किसी भी वाद विवाद या झगड़े में ना पड़ें, क्योंकि इसमें आप बुरी तरह फंस सकती हैं। इस दौरान धार्मिक कार्यों के प्रति आपका रुझान बढ़ेगा। लंबी यात्रा का योग बन रहा है। वाहन का उपयोग करते समय आप सावधानी बरतें।
भगवान हनुमान जी की कृपा से आपका प्रत्येक काम अब लाभदायक सिद्ध होगा। रुके हुए धन की प्राप्ति भी होगी। कारोबार में किसी नए कार्य को लेकर विवाद की स्थिति निर्मित हो सकती है। इस स्थिति में भगवान हनुमान जी को आप याद ज़रूर करें। हनुमान चालीसा का पाठ हर सुबह घर से करके ही निकलें। ऐसा करने से आपके सभी रुके हुए काम और आपके सभी आने वाले संकट भगवान हनुमान जी अवश्य दूर करेंगे। दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि आप कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय हनुमान, जय श्री राम अवश्य लिख दें। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। आपकी राशि कौन सी है ये भी हमें कमेंट में लिखकर ज़रूर बता दें। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।